हेलो फ्रेंड्स, हम लोग पढ़ रहे हैं Class-12 का बायोलॉजी का chapter number 1 reproduction in organisms. इस चैप्टर में हम लोग अभी तक समझ चुके हैं कि जीवों द्वारा अपने ही समान संतान उत्पन्न करने की प्रक्रिया को हम रिप्रोडक्शन कहते हैं। रिप्रोडक्शन दो प्रकार का होता है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में हम लोग सब कुछ पढ़ लिए, हम लोग वेजिटेटिव प्रोपागेशन के बारे में भी पढ़ लिए। आज का हमारा टॉपिक है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। हम लोग आज जानेंगे कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में कौन कौन सी घटनाएं घटती है। तो हमारा टॉपिक है Events_in_Sexual_Reproduction, यानी लैंगिक जनन की घटनाएं। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के दौरान जो सब घटनाएं घटती है आज हम लोग इसी के बारे में पढ़ेंगे। हम लोग इतना जान चुके हैं कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में प्रायः दो पेरेंट इन्वॉल्व होते हैं, एक मेल पेरेंट और एक फीमेल पेरेंट। यहाँ लिखे हुए हैं मेल पेरेंट और फीमेल पेरेंट। मेल पेरेंट के शरीर में बनता है मेल गैमेट यानी कि स्पर्म, और फीमेल पेरेंट के शरीर में बनेगा फीमेल गैमेट या फिर ओवम। ये एक स्पर्म का फिगर है और ये एक ओवम का फिगर है। होता क्या है कि स्पर्म जाता है ओवम के पास और ओवम के अंदर प्रवेश कर जाएगा, यानी कि मेल गैमेट फीमेल गैमेट के अंदर प्रवेश कर जाएगा। इस क्रिया को हम बोल देंगे फर्टिलाइजेशन। जैसे ही फर्टिलाइजेशन होगा तो ये दोनों सेल्स के मिलने से एक सेल बनेगा, इन दोनों सेल्स के मिलने से एक सेल बनेगा। तो थोड़ा सा हम लिखते भी हैं, ठीक है, थोड़ा सा हम लिखते भी हैं, जैसे कि स्पर्म है ओवम है, स्पर्म ओवम के अंदर प्रवेश कर गया, स्पर्म एक सेल है, ओवम भी एक सेल है, दो सेल। स्पर्म छोटा है, ओवम बड़ा है, स्पर्म ओवम के अंदर प्रवेश कर गया। तो जैसे ही स्पर्म ओवम के अंदर प्रवेश करेगा तो बनेगा क्या, जायगोट। तो मान लिया जाए कि ये एक जायगोट है, ये क्या है, एक जायगोट है। फिर इस जायगोट में होने लगेगा माइटोसिस डिवीजन। तो उसमें पहले 2 सेल्ड एम्ब्रायो, फिर 4 सेल्ड एम्ब्रायो, फिर 8 सेल्ड एम्ब्रायो। तो जैसे इसमें डिवीजन होगा तो पहले इसमें 2 सेल बन जाएगा, फिर 2 से 4 सेल बन जाएगा, 4 से 8 सेल बन जाएगा, धीरे धीरे बहुत सारा सेल्स बन जाएगा। तो हम इस स्ट्रक्चर को बोल दिए एम्ब्रायो। ये एम्ब्रायो और विकसित होगा और बाद में ऑफिसरिंग बन जाएगा, एक संतान बन जाएगा। तो मान लिया कि जो है ये एक संतान बन गया।
तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में यही सब घटनाएं घटती है, यानी कि एक होगा मेल पेरेंट, एक होगा फीमेल पेरेंट। मेल पेरेंट में बन गया मेल गेमेट, फीमेल पेरेंट में बन गया female gamete, male female gamete आपस में फ्यूज किया, जुड़ गया, इस क्रिया को बोल देंगे फर्टिलाइजेशन। इसके बाद बन जाएगा जायगोट, जायगोट विकसित होकर बनाएगा एम्ब्रायो, एम्ब्रायो से बनेगा ऑफस्प्रिंग। यही घटनाएं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में घटती है। तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की घटनाओं को तीन भागों में बांट दिया गया। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की घटनाओं को तीन भागों में बांटा गया। देखते हैं कौन कौन सा है। हम जानते हैं कि जब मेल गेमेट और फीमेल गेमेट आपस में जुड़कर जायगोट बनाता है तो इतना सा प्रोसेस को, यानी कि मेल गेमेट और फीमेल गेमेट आपस में जुड़कर क्या बनाया, जायगोट बनाया। इस प्रोसेस को हम कहते हैं फर्टिलाइजेशन। इसको बोल देंगे फर्टिलाइजेशन। तो लिख देते हैं फर्टिलाइजेशन, ये कहला गया फर्टिलाइजेशन। हिंदी में इसको बोलेंगे निषेचन, ये हो गया निषेचन, ठीक है। इसके बाद फर्टिलाइजेशन के पहले भी कुछ घटनाएं घटती है। कौन सी घटना? तो मेल पेरेंट में मेल गेमिट बनेगा, फीमेल पेरेंट में फीमेल गेमिट बनेगा। तो ये जो गेमिट बन रहा है ये तो फर्टिलाइजेशन के पहले बन रहा है। फर्टिलाइजेशन का मतलब है fusion of male and female gamete. तो मेल फीमेल गेमिट तो फ्यूजन करेगा, जुड़ेगा, फर्टिलाइजेशन करेगा, लेकिन उससे पहले मेल पेरेंट के शरीर में मेल गेमिट बनेगा, फीमेल पेरेंट के शरीर में फीमेल गेमिट बनेगा। यानी कि फर्टिलाइजेशन के पहले भी कुछ घटनाएं घटती है और फर्टिलाइजेशन के पहले जो घटनाएं घटती है उसको हम बोलेंगे प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट। निषेचन के पहले की घटना, प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट। तो लिखते हैं, इसको बोलेंगे प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट। हिंदी में बोलेंगे निषेचन पूर्व घटनाएं, ठीक है, प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट, निषेचन पूर्व घटनाएं, निषेचन के पहले की घटना। इसके बाद जब जायगोट बन जाता है, फर्टिलाइजेशन हो गया, फिर जायगोट से वो बना एम्ब्रायो, एम्ब्रायो से बन गया ऑफस्प्रिंग, यानी कि फर्टिलाइजेशन के बाद भी कुछ घटनाएं घट रही है। तो फर्टिलाइजेशन के बाद जो भी घटनाएं घटती है इसको हम बोलेंगे पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट। इसको बोल दिए पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट, ठीक है, पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट्स। तो हम इसको हिंदी में बोलेंगे निषेचन पश्च घटनाएं, निषेचन पश्च घटनाएं। तो एक नंबर में हम बोल दिए प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट, दो नंबर में बोल दिए फर्टिलाइजेशन और तीन नंबर में बोल दिए पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट। हम लोग बारी बारी से देखते हैं कि प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट में क्या होगा, फर्टिलाइजेशन में क्या होगा और पोस्ट फर्टिलाइजेशन में क्या होगा। बारी बारी से हम लोग देखते हैं। सबसे पहले प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट, निषेचन के पहले जो भी घटनाएं घटती है, फर्टिलाइजेशन होने के पहले जो भी घटनाएं घटेगी उसको बोलेंगे क्या, प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट। तो हम यहाँ पर बोलेंगे, यहाँ पर हम बोलेंगे फर्टिलाइजेशन के पहले की घटना, ये क्या है, तो फर्टिलाइजेशन के पहले की घटना, ये फर्टिलाइजेशन के पहले की घटना है। तो फर्टिलाइजेशन के पहले की जो घटनाएं हैं यानी प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट जो है, इसको बांट दिया गया है दो भाग में। कौन कौन, तो एक है गेमिटोजेनेसिस, गेमिटोजेनेसिस और दूसरा है गेमिट ट्रांसफर, गेमिट ट्रांसफर। एक हो गया गेमिटोजेनेसिस, एक हो गया गेमिट ट्रांसफर। सबसे पहले मेल पेरेंट और फीमेल पेरेंट दोनों के शरीर में गेमिट बनेगा। गेमिट क्या है, तो गेमिट वह हैप्लॉइड रिप्रोडक्टिव सेल होता है जो कि संतान के निर्माण में भाग लेगा। कोई ऐसा हैप्लॉइड सेल जो कि संतान के निर्माण में भाग ले, उसको हम बोल देंगे गेमिट। जैसे एक मेल गेमिट होता है, एक फीमेल गेमिट होता है। जब मेल फीमेल गेमिट आपस में जुड़ जाएगा तो उसी से संतान का जन्म होता है। तो प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट यानी फर्टिलाइजेशन के पहले की घटना को हम दो भाग में बांट दिए, एक हो गया गेमिटोजेनेसिस, एक हो गया गेमिट ट्रांसफर। गेमिटोजेनेसिस किसको बोलेंगे? गेमिट बनने की प्रक्रिया को, पेरेंट बॉडी में गेमिट्स बनने की प्रक्रिया को कहेंगे गेमिटोजेनेसिस। तो लिखते हैं थोड़ा सा, गेमिट्स के निर्माण की प्रक्रिया, गेमिट्स के निर्माण की प्रक्रिया को हम बोलेंगे गेमिटोजेनेसिस।
ये जो गेमेटोजेनेसिस है, गेमेटोजेनेसिस का मतलब है गेमेट का बनना, चाहे मेल गेमेट बने चाहे फीमेल गेमेट बने, दोनों बने, मेल गेमेट फीमेल गेमेट दोनों का बनना कहलाता है क्या? गेमेटोजेनेसिस। इस गेमेटोजेनेसिस को दो भाग में बांटा गया है, तो ए और बी कर देते हैं। जब मेल गेमेट या स्पर्म बनेगा तो हम उसको बोलेंगे स्पर्मेटोजेनेसिस, उसको बोल देंगे स्पर्मेटोजेनेसिस, ठीक है, स्पर्मेटोजेनेसिस। और जब फीमेल गेमेट या ओवम बनेगा उसको बोल देंगे ऊजेनेसिस, ऊजेनेसिस। तो स्पर्मेटोजेनेसिस का मतलब है मेल गेमेट या स्पर्म बनने की प्रक्रिया, मेल गेमेट या स्पर्म बनने की प्रक्रिया, मेल गेमेट या स्पर्म बनने की प्रक्रिया, ठीक है। इसके बाद ये ओजेनेसिस क्या है? तो फीमेल गेमेट या ओवम बनने की प्रक्रिया, फीमेल गेमेट या फिर ओवम बनने की प्रक्रिया, ठीक है। जब मेल गेमेट या स्पर्म बनेगा उसको हम बोल देंगे स्पर्मेटोजेनेसिस, जब फीमेल गेमेट या ओवम बनेगा उसको बोल देंगे हम ओजेनेसिस, और दोनों मिलकर के कहला गया क्या? गेमेटोजेनेसिस। तो गेमेटोजेनेसिस में किसका निर्माण होता है? बोलेंगे मेल गेमेट और फीमेल गेमेट दोनों का निर्माण होता है। अगर क्वेश्चन आएगा स्पर्मेटोजेनेसिस में किसका निर्माण होता है, बोलेंगे मेल गेमेट या स्पर्म का निर्माण होता है। अगर क्वेश्चन आएगा ओजेनेसिस में किसका निर्माण होता है, बोलेंगे फीमेल गेमेट या फिर ओवम का निर्माण होता है। इसी तरह से अगला है गेमेट ट्रांसफर, अगला है गेमेट ट्रांसफर। गेमेट ट्रांसफर का क्या मतलब है? प्रायः मेल गेमेट गतिशील होता है, मोटाइल, क्योंकि मेल गेमेट में फ्लजेला होता है, मेल गेमेट में फ्लजेला होता है। जैसे ये है मेल गेमेट, ठीक है, मेल गेमेट, और ये है फीमेल गेमेट, ये है फीमेल गेमिट। तो मेल गेमिट में फ्लैजेला पाया जाता है, ये जो पूंछ है ना ये कहला गया फ्लैजेला, और फीमेल गेमिट में ऐसा कोई फ्लैजेला होता नहीं है। तो अगर लिक्विड मीडियम है बीच में, अगर इस बीच में लिक्विड मीडियम है तो मेल गेमिट अपने पूंछ की सहायता से तैरते हुए पहुंचेगा किसके पास? ये पहुंचेगा किसके पास? फीमेल गेमिट के पास, और तब जाकर के फीमेल गेमिट के अंदर प्रवेश कर जाएगा, फर्टिलाइजेशन कर लेगा। यानी कि मेल गेमिट प्रायः गति करते हुए पहुंचता है फीमेल गेमिट के पास, फीमेल गेमिट प्रायः स्थिर रहता है, एक जगह पे स्थिर रहेगा चूंकि इसमें मूव करने की क्षमता नहीं होती है। लेकिन मेल गेमिट में फ्लैजेला है और इस वजह से ये गति कर सकता है। तो मेल गेमिट जब गति करते करते फीमेल गेमिट के पास पहुंचता है, इतना सा प्रोसेस ही कहलाता है क्या? Gamete transfer. Male gamete जब गति करते हुए फीमेल गेमिट के पास पहुंचेगा, ये प्रोसेस कहला गया क्या? Gamete transfer. प्रायः ऐसा ही होता है। लेकिन अगर कुछ लोअर ऑर्गेनिज्म की बात की जाए, निम्न वर्ग के गेमिट की बात की जाए, जैसे कि एल्गी का गेमिट, ठीक है, एल्गी का गेमिट यानी शैवाल, एल्गी जो पानी में पाया जाने वाला बहुत ही सिंपल टाइप का घास होता है ना, उसको बोलते हैं एल्गी। तो एल्गी में क्या है कि मेल गेमिट और फीमेल गेमिट दोनों ही चलनशील है, मेल फीमेल गेमिट दोनों चलनशील है, दोनों चलता है और आकर के फर्टिलाइजेशन कर लेगा। लेकिन प्राय अगर हम उच्च वर्ग के जीवों की बात करें तो उसमें मेल गेमिट मोटाइल होगा, मोटाइल यानी कि चलनशील, मोटाइल यानी कि चलनशील, और जो फीमेल गेमिट है ये होता है नॉन मोटाइल, नॉन मोटाइल यानी कि ओ चलनशील, ओ चलनशील। तो मेल गेमिट गति करते हुए फीमेल गेमिट तक पहुंचेगा और ये प्रोसेस कहला गया गेमिट ट्रांसफर। थोड़ा लिख देते हैं, मेल गेमिट को फीमेल गेमिट तक पहुंचने की प्रक्रिया को बोलेंगे गेमिट ट्रांसफर। क्लियर है? प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट में दो घटना घटा, एक है गेमेटोजेनेसिस, एक है गेमेट ट्रांसफर। गेमेटोजेनेसिस क्या है? गेमिट बनने की प्रक्रिया को हम गेमेटोजेनेसिस कहते हैं। जब मेल गेमिट बनेगा उसको बोलेंगे स्पर्मेटोजेनेसिस, जब फीमेल गेमिट बनेगा उसको बोलेंगे ऊजेनेसिस। गेमेट ट्रांसफर क्या है? तो जब मेल गेमिट गति करते हुए फीमेल गेमिट के पास पहुंचेगा, यह प्रोसेस कहला गया गेमिट ट्रांसफर। आगे बढ़ते हैं।
थोड़ा सा हम देखते हैं यहाँ पर, ये एनसीईआरटी बुक का इमेज है, एनसीईआरटी बुक का इमेज है, ठीक है, थोड़ा ध्यान से समझने का कोशिश करना है। ये है मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का फिगर, और मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में यहाँ पर है टेस्टिस, ये दो पीस टेस्टिस है। इस टेस्टिस के अंदर में बनेगा मेल गेमिट या फिर स्पर्म, ठीक है, मेल गेमिट या स्पर्म। ये है फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का फिगर, और इस फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में ये जो दो स्ट्रक्चर दिखाई पड़ रहा है ये है ओवरी, और इस ओवरी में बनता है फीमेल गेमिट या फिर ओवम। मेल के टेस्टिस में, ह्यूमन की बात कर रहे हैं, मनुष्य की बात कर रहे हैं, तो मेल के टेस्टिस में बनेगा मेल गेमेट या स्पर्म, ठीक है, और फीमेल की ओवरी में बनेगा फीमेल गेमेट या फिर ओवम। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, थोड़ा ध्यान से देखना है। ये फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का पार्ट है और थोड़ा सा इसको ध्यान से समझने का कोशिश करना है। फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में ये है हमारा ओवरी, दो पीस, एक तरफ कट किया गया फिगर है और एक तरफ बिना कट किया गया है, तो ये दो पीस क्या है, ओवरी है। इसके बाद ओवरी के पास से एक नली निकला हुआ है जिसको हम कहते हैं फैलोपियन ट्यूब, तो ये हो गया फैलोपियन ट्यूब, दोनों साइड में है। ये दोनों फैलोपियन ट्यूब एक थैली में आकर के ओपन हुआ, इस थैली को हम कहते हैं यूट्रस, इस थैली को बोल देते हैं यूट्रस। यूट्रस का ऊपर वाला जो भाग है ये कहलाता है फंडस, और यूट्रस के का जो दीवार है इसमें तीन लेयर होता है, तीन लेयर होता है। सबसे अंदर का लेयर कहला गया इंडोमेट्रियम, उसके बाहर का कहला गया मायोमेट्रियम, इसके भी बाहर का होता है पेरीमेट्रियम, यहाँ नाम नहीं है, लिख देते हैं पेरीमेट्रियम, ठीक है, पेरीमेट्रियम। फिर यूट्रस का जो निचला भाग होता है ये कहलाता है सर्विक्स, और सर्विक्स के भी आगे का पार्ट कहला जाता है वजीना, ठीक है। तो ये जो ओवरी है यहीं पर बनता है ओवम, और जब ओवरी में ओवम बनेगा तो ओवरी से ओवम बाहर निकलेगा, ओवरी से ओवम जैसे बाहर निकलेगा तो ये जो फैलोपियन ट्यूब का जो शुरू का भाग है जहाँ पर फिंगर लाइक ढेर सारा स्ट्रक्चर पाया जाता है, इसको हम कहते हैं फिम्ब्री। तो जैसे ओवरी से ओवम बाहर निकलेगा तो फिम्ब्री उसको पकड़ लेगा, इसे और खींच लेगा अपने अंदर, और खींच लेगा तो ये ओवम चला गया कहाँ, माना कि ये है ओवम, ओवम आ गया फैलोपियन ट्यूब के अंदर। धीरे धीरे ओवम मूव करेगा और मूव करके थोड़ा सा आगे बढ़ेगा, और फैलोपियन ट्यूब का एक जगह होता है जिसको कहते हैं एम्पुला, उसको बोलते हैं एम्पुला। तो एम्पुला में ये ओवम पहुंचा।
तो क्या है कि ये जो फेलोपियन ट्यूब है इसके अंदर में रोम जैसा स्ट्रक्चर होता है, हेयर लाइक स्ट्रक्चर, जिसको बोलते हैं सिलिया। मतलब महीन महीन हेयर जैसा स्ट्रक्चर फेलोपियन ट्यूब के अंदर में होता है, उसको बोलेंगे सीलिया। तो सीलिया ऐसे ऐसे मूव करता है, इस तरह से हिलते रहता है और उसके वजह से ये ओवम उसके ऊपर स्लिप कर जाएगा, आगे बढ़ जाएगा, लेकिन ओवम में खुद से गति करने की क्षमता होती नहीं है। फेलोपियन ट्यूब के अंदर बहुत सारा छोटा छोटा रोम जैसा स्ट्रक्चर होता है, इसको बोलते हैं सिलिया, और वो इस तरह से मूव करते रहता है, उसके वजह से ओवम उसके ऊपर स्लिप करते हुए आगे की ओर बढ़ जाएगा, लेकिन कि ओवम खुद से गति नहीं कर सकता है। इसके बाद जब कॉपुलेशन होता है, जब मेल का पेनिस फीमेल के वजीना में पहुंचेगा, फीमेल के वजीना में पेनिस पहुंचा और यहाँ से स्पर्म निकला, यहाँ से स्पर्म इस तरह से निकला, तो जैसे स्पर्म निकलेगा, ये स्पर्म है, ये स्पर्म है, तो ये स्पर्म धीरे धीरे यहाँ से आगे बढ़ेगा और जाएगा सर्विक्स में, सर्विक्स से फिर आगे बढ़ेगा और ये स्पर्म धीरे धीरे जाएगा दोनों साइड के फेलोपियन ट्यूब में, दोनों साइड के फेलोपियन ट्यूब में। लेकिन ओवम किसी एक ही तरफ रहेगा, एक बार में ओवम किसी एक ही तरफ रहता है। तो यहाँ पर मेल गैमेट या स्पर्म आगे को ओर गति करते जा रहा है, करते जा रहा है, करते जा रहा है, ओवम किसी एक ही साइड में रहेगा। अब ये स्पर्म आ चुका है ओवम के पास, ये स्पर्म आ गया किसके पास, ओवम के पास। तो मेल गैमेट गति करते हुए फीमेल गैमेट के पास पहुंचा ना, ये प्रोसेस कहला गया क्या, गैमेट ट्रांसफर। जब फीमेल की ओवरी में फीमेल गैमेट बनेगा, मेल के टेस्टिस में मेल गैमेट बनेगा, इसको बोल देंगे गेमेटोजेनेसिस। और जब स्पर्म यानी मेल गैमेट गति करते हुए फीमेल गैमेट के पास पहुंचा, इसको बोल दिए गैमेट ट्रांसफर। यहां पर हम देख रहे हैं कि ये है एक ओवम, ये क्या है, तो ये है ओवम, ठीक है, और ये सब क्या है, तो ये है स्पर्म, ये है स्पर्म। तो स्पर्म मूव करते हुए जा रहा है किसके पास, ओवम के पास। ओवम के पास बहुत सारा स्पर्म पहुंचेगा, लेकिन एक ओवम से कोई एक ही स्पर्म फ्यूज करेगा, जुड़ेगा, बाकी स्पर्म बेकार हो जाता है। तो ढेर सारा स्पर्म पहुंचता जरूर है, ओवम बहुत बड़ा होता है, एक स्पर्म की तुलना में ओवम का साइज काफी बड़ा होता है। हम स्पर्म को ह्यूमन बॉडी का सबसे स्मॉलेस्ट सेल कह सकते हैं। एक स्पर्म जो होता है ये ह्यूमन बॉडी का सबसे स्मॉलेस्ट सेल होता है। और जो एक ओवम है, ओवम, इसको हम ह्यूमन बॉडी का सबसे लार्ज सेल बोलेंगे। ह्यूमन बॉडी का सबसे बड़ा सेल ओवम होता है।
अगर लंबा सेल पूछा जाए तो लंबा सेल में बोलेंगे न्यूरॉन, लेकिन अगर बड़ा सेल पूछा जाए कि ह्यूमन बॉडी का सबसे बड़ा सेल कौन, बोलेंगे ओवम। ह्यूमन बॉडी का सबसे छोटा सेल कौन, बोलेंगे स्पर्म। तो स्पर्म की तुलना में ओवम बहुत बड़ा होता है। स्पर्म ढेर सारा संख्या में पहुंचता है ओवम के पास, लेकिन उसमें से कोई एक ही स्पर्म ओवम के साथ में फर्टिलाइजेशन करेगा। तो अभी हम बताए कि गेमेटोजेनेसिस का मतलब है मेल गेमेट और फीमेल गेमेट का बनना। गेमेट ट्रांसफर का मतलब है कि मेल गेमेट गति करते करते फीमेल गेमेट के पास पहुंचता है, ये प्रोसेस कहलाता है गेमेट ट्रांसफर। इसके बाद क्या होगा, फर्टिलाइजेशन। तो फर्टिलाइजेशन के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, फर्टिलाइजेशन के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, लेकिन पहले हम लोग थोड़ा सा गेमेट और उसके टाइप को समझेंगे कि ये गेमेट होता क्या है और उसका फिर क्या क्या टाइप्स है। तो थोड़ा सा ध्यान से समझने का कोशिश करना है, ठीक है, थोड़ा ध्यान से समझने का कोशिश करना है। ये गेमेट है क्या? गेमेट वह हैप्लॉइड रिप्रोडक्टिव सेल होता है जो कि संतान के निर्माण में भाग लेगा। हैप्लॉइड सेल, डिप्लॉइड सेल पता है, जिस सेल में क्रोमोसोम का केवल एक सेट रहेगा उसको बोलेंगे हैप्लॉइड सेल, उसको दर्शाते हैं किससे, एन से। जिस सेल में क्रोमोसोम का डबल सेट रहेगा उसको बोलेंगे डिप्लॉइड सेल, उसको किससे दर्शाएंगे, 2n से। स्पर्म और ओवम ये दोनों क्या है, हैप्लॉइड सेल है। और जो बड़ी सेल है, हमारे हाथ का सेल, पैर का सेल, ये सब क्या है, हमारा जो बड़ी सेल है ये है डिप्लॉइड सेल। तो गेमेट हम किसको बोलेंगे, तो हम कहेंगे वह हैप्लॉइड रिप्रोडक्टिव सेल जो कि संतान के निर्माण में भाग लेता है। जैसे एक स्पर्म है, हैप्लॉइड है, एक ओवम है, हैप्लॉइड है। ह्यूमन स्पर्म में कितना क्रोमोसोम, 23, ओवम में कितना क्रोमोसोम, 23। जब दोनों आपस में जुड़ करके जायगोट बनाएगा तो जायगोट में कितना हो जाएगा, 46। यानी कि स्पर्म और ओवम, मेल गेमेट और फीमेल गेमेट कैसा है, हैप्लॉइड, और ये रिप्रोडक्शन में भाग ले रहा था, हम इसको रिप्रोडक्टिव सेल बोलेंगे। उसके बाद संतान भी जन्म ले लेता है। तो हम स्पर्म ओवम के बारे में कहते हैं कि ये दोनों वह हैप्लॉइड रिप्रोडक्टिव सेल है जो कि संतान में के निर्माण में भाग लेगा। हम इसी को बोल देते हैं गेमेट। तो सीधा बोलेंगे वह हैप्लॉइड यानी कि एन वाला रिप्रोडक्टिव सेल जो ऑफ स्प्रिंग के निर्माण में भाग लेता है उसको हम क्या बोलेंगे? गेमिट बोलेंगे। ठीक है, उसे गेमिट कहते हैं। वह हैप्लॉइड रिप्रोडक्टिव सेल जो कि ऑफस्प्रिंग संतान के निर्माण में भाग लेता है उसको क्या बोलते हैं? गेमिट कहते हैं। ये गेमिट होता है दो तरह का। ये जो गेमिट है ये होता है, इसका जरा हम लोग टाइप्स देख लेते हैं। गेमिट्स होता है दो तरह का, कौन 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 कौन? तो एक है, एक को हम कहते हैं, एक को कहेंगे होमोगेमिट, होमोगेमिट, या इसी को हम कहेंगे आइसोगेमिट, होमोगेमिट या फिर आइसोगेमिट। और दूसरा है हेटेरोगेमिट, हेटेरोगेमिट या इसी को बोलेंगे एनआइसोगेमिट। थोड़ा ध्यान से समझना है। गेमिट हो गया दो प्रकार का, एक है होमोगेमिट, इसी को हम बोलते हैं आइसोगेमिट। एक है हेटेरोगेमिट, इसी को बोलते हैं एनआइसोगेमिट। मेल फीमेल गेमिट होता है, ये बात हम लोग जानते ही हैं कि मेल फीमेल गेमिट होता है, लेकिन ये इसका वर्गीकरण नहीं है। होमोगेमिट हेटेरोगेमिट क्या होता है, अब इसको ध्यान से समझना है। जब मेल गेमिट और फीमेल गेमिट दोनों देखने में अलग अलग प्रकार का होता है, यानी कि मेल गेमिट और फीमेल गेमिट दोनों में अंतर पाया जाता है, इसको बोलेंगे हेटेरोगेमिट। यानी कि मान लिया कि ये है जैसे मेल गेमिट, ये है फीमेल गेमिट, ये हो गया मेल गेमिट, मेल गेमिट, और ये है फीमेल गेमिट। मेल गेमिट छोटा है, फीमेल गेमिट बड़ा है। मेल गेमिट में फ्लजेला एक पूंछ पाया जाता है, फीमेल गेमिट में ऐसा कोई पूंछ नहीं है। मेल गेमिट लिक्विड मीडियम में गति कर पाएगा, फीमेल गेमिट में गति करने की क्षमता नहीं होती है। हमको यहाँ साफ अंतर समझ में आ रहा है। जब मेल गेमिट और फीमेल गेमिट दोनों अलग अलग प्रकार का दिखता है तो हम इसको बोलते हैं हेटेरोगेमिट या एनआइसोगेमिट। लेकिन कुछ लोअर ऑर्गेनिज्म है जैसे कि एल्गी, शैवाल, पानी में पाए जाने वाले सिंपल टाइप के घास को हम कहते हैं एल्गी शैवाल। तो जो लोअर ऑर्गेनिज्म है, जो निम्न वर्ग का जीव है, जैसे कि एल्गी हो गया, शैवाल हो गया, उसमें मेल गेमिट और फीमेल गेमिट दोनों एक समान दिखता है, दोनों एक जैसा ही दिखेगा। जैसे कि ये है मेल गेमिट, मतलब ये हो गया। अब दोनों गैमेट मतलब कोई एक मेल गैमेट है, कोई एक फीमेल गैमेट है, क्या पता चला कुछ अंतर है इसमें? कोई अंतर नहीं। ये भी सिंगल सेल, ये भी सिंगल सेल, इसमें भी दो फ्लैजेला, उसमें भी दो फ्लैजेला, समान साइज, समान स्ट्रक्चर, दोनों में डबल डबल फ्लैजेला, दोनों गति करने योग्य है, कोई अंतर नहीं है। तो हम ऐसे गैमेट को बोलेंगे क्या? होमोगैमेट। यानी कि एक को हम बोल दिए मेल गैमेट, किसी एक को बोल देंगे मेल गैमेट और एक को बोल देंगे फीमेल गैमेट, कोई भी अंतर नहीं है। लेकिन जब ये दोनों आपस में जुड़ेगा तो फिर एक ऑफ स्प्रिंग का निर्माण हो जाएगा। तो कौन मेल गैमेट है कौन फीमेल गैमेट है कुछ समझ में नहीं आता है, लेकिन कि एक है मेल गैमेट एक है फीमेल गैमेट। ऐसा क्यों? क्योंकि ये दोनों आपस में जुड़ करके संतान बनाता है। तो ऐसा थोड़ी ना था कि मेल गैमेट मेल गैमेट ही जुड़ करके संतान बना ले, फीमेल गैमेट फीमेल गैमेट ही जुड़ करके संतान बना ले। एक जुड़ता है मेल गैमेट, एक जुड़ता है फीमेल गैमेट, तब जाकर के संतान का निर्माण होगा। तो जब मेल गैमेट फीमेल गैमेट दोनों एक समान दिखता है उसको बोलते हैं होमोगैमेट, और जब मेल फीमेल गैमेट अलग अलग प्रकार का दिखता है इसको बोलेंगे हेटेरोगैमेट। थोड़ा सा लिख देते हैं, जब male gamete and female gamete, जब male gamete and female gamete दोनों एक समान होता है, ठीक है, एक समान हो। जब मेल गैमेट और फीमेल गैमेट दोनों एक समान हो तो उसको बोल देंगे होमोगैमेट, इसको बोल दिए होमोगैमेट, ठीक है। इसके बाद इसका एग्जाम्पल क्या है? इसका एग्जाम्पल है gametes of algae, gametes of algae, शैवाल का गैमेट, ठीक है। हेटेरोगैमेट में क्या लिखेंगे? जब male gamete and female gamete एक दूसरे से भिन्न हो तो उसको बोल देंगे हेटेरोगैमेट। और इसका एग्जाम्पल है gametes of all higher organisms, ठीक है।
आ जाओ जगह पर, बहुत मूव कर रहा है। क्या यह समझ में आया? Gametes and its type. Gamete है क्या? तो वह हैप्लॉइड रिप्रोडक्टिव सेल जो कि संतान के निर्माण में भाग लेता है, हम उसको बोलते हैं गेमेट। गेमेट होता है दो प्रकार का, एक होता है होमोगेमेट, एक होता है हेटेरोगेमेट। जब मेल फीमेल गेमेट दोनों एक जैसा दिखता है तो उसको क्या बोलेंगे? होमोगेमेट। एग्जाम्पल किसका है? तो गेमेट ऑफ एल्गी, एल्गी का गेमेट। और हेटेरोगेमेट किसको बोलेंगे? जब मेल गेमेट और फीमेल गेमेट दोनों अलग अलग प्रकार का दिखता है तो उसको बोलते हैं हेटेरोगेमेट। इसका एग्जाम्पल है gamete of all higher organisms. ठीक है, ऑर्गेनिजम्स कहाँ से कहाँ चला गया, ऐसा करते हैं थोड़ा सा इसको हम यहाँ से हटाते हैं, ठीक है, इसे में लिख देते हैं, कट जा तू भी, ऑर्गेनिजम्स। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब है cell division during gamete formation. Gamete के निर्माण के समय किस प्रकार का सेल डिवीजन होता है? जब भी गेमेट बनेगा तो किस तरह का सेल डिवीजन होगा, इसको हम लोग समझते हैं। गेमेट निर्माण के समय किस तरह का सेल डिवीजन होता है। अगर पेरेंट बडी डिप्लॉयड है, अगर पेरेंट बडी कैसा है? डिप्लॉयड, यानी कि 2n, तब यदि गेमेट बनेगा, याद रखना कि गेमेट हमेशा ही हैप्लॉयड होता है। गेमेट हमेशा ही कैसा होगा? हैप्लॉयड होगा, यानी कि n के रूप में रहेगा। गेमेट हमेशा ही हैप्लॉयड रहता है। तो जब पेरेंट बडी डिप्लॉयड है 2n और 2n से गेमेट n के रूप में बन रहा है, 2n से n हो रहा है, मतलब यहाँ मियोसिस डिवीजन हुआ। यहाँ पर कौन सा डिवीजन हुआ? यहाँ पर हो गया मियोसिस डिवीजन, यहाँ हो गया मियोसिस डिवीजन। ठीक है, इसके बाद अगर पेरेंट बडी हैप्लॉयड हो, अगर पेरेंट बडी हैप्लॉयड यानी कि एन के रूप में है, तो जो उसमें गेमेट बनेगा, तो उसमें जब गेमेट बनेगा तो गेमेट तो हमेशा हैप्लॉयड रहता है, गेमेट हैप्लॉइड यानी कि एन के रूप में रहता है। तो याद रखना है कि हैप्लॉइड सेल में कभी भी मियोसिस नहीं होता है। हैप्लॉइड सेल में जब भी डिवीजन होगा माइटोसिस होगा। हैप्लॉइड सेल में मियोसिस डिवीजन कभी भी नहीं होता है। तो हैप्लॉइड पेरेंट बॉडी से हैप्लॉइड गैमेट बन रहा है, यानी कि क्रोमोसोम नंबर मेंटेन रह गया, क्रोमोसोम घटा बढ़ा नहीं, तो कौन सा डिवीजन होगा? माइटोसिस डिवीजन होगा। कौन सा डिवीजन? Mitosis division. जितना भी उच्च वर्ग का जीव है, जैसे मैमल्स है, बर्ड है, रेप्टाइल्स है, जितना भी उच्च वर्ग का जीव है, चाहे हायर प्लांट्स है, जो फ्लावरिंग प्लांट्स है, जो एंजियोस्पर्मिक ग्रुप का जो प्लांट्स है, उसका बॉडी होता है डिप्लॉयड। उच्च वर्ग के जीवों का बॉडी कैसा होता है? डिप्लॉयड। और डिप्लॉयड बॉडी में जब गैमेट बनेगा तो कौन सा सेल डिवीजन होगा? मियोसिस सेल डिवीजन होगा, जिसमें क्रोमोसोम नंबर हाफ हो जाएगा, 2n से n हो जाएगा। जैसे ह्यूमन के डिप्लॉयड सेल में क्रोमोसोम कितना है? 46 है। जैसे मियोसिस होगा बन जाएगा गैमेट, चाहे स्पर्म बने चाहे ओवम बने, तो उसमें क्रोमोसोम कितना हो गया? 2n से n, यानी 46 से 23 हो जाएगा। तो ह्यूमन गैमेट में कितना क्रोमोसोम? 23 होता है। लेकिन यदि पेरेंट बॉडी ही हैप्लॉइड हो, जो भी लोअर ऑर्गेनिज्म है, जो भी निम्न वर्ग का जीव है, जैसे कि एल्गी है, फंजाई है, ब्रायोफाइट्स है, जो भी निम्न वर्ग का जीव होता है उसका शरीर खुद हैप्लॉइड है, और हैप्लॉइड सेल में कभी भी मियोसिस नहीं होगा, उसमें हमेशा माइटोसिस होगा। तो उसमें गैमेट बनता है किस डिवीजन के द्वारा? माइटोसिस डिवीजन के द्वारा। तो ज्यादा करके गैमेट बनता है मियोसिस के द्वारा ही, लेकिन लोअर ऑर्गेनिज्म में माइटोसिस के द्वारा भी गैमेट बनता है। हम लोग पार्थेनोजेनेसिस पढ़े थे फर्स्ट लेक्चर में, उसमें बताए थे कि जो ड्रोन मधुमक्खी है, जो मेल मधुमक्खी है, ड्रोन मधुमक्खी, उसमें स्पर्म का निर्माण माइटोसिस के द्वारा होता है। क्यों? क्योंकि ड्रोन मधुमक्खी का पूरा का पूरा बॉडी हैप्लॉइड होता है। ड्रोन मधुमक्खी का पूरा का पूरा बॉडी हैप्लॉइड है और उसके हैप्लॉइड सेल में माइटोसिस के द्वारा ही स्पर्म बनता है। तो हम लोग समझ गए कि cell division during gamete formation, gamete formation के दौरान प्रायः मियोसिस होता है, लेकिन कभी कभी लोअर ऑर्गेनिज्म में माइटोसिस भी होता है। आगे बढ़ते हैं, Meiocyte और गैमेट मदर सेल ये क्या चीज है? तो थोड़ा ध्यान से समझना है कि Meiocyte या गैमेट मदर सेल है क्या। ये एक सेल है, ये एक सेल है, ठीक है। इसमें हो गया मियोसिस डिवीजन, इसमें हो गया मियोसिस डिवीजन, और मियोसिस जैसे होगा तो ये एक सेल डिवाइड होकर के चार सेल बना लेगा, चार डॉटर सेल बना लेगा, बनाया। और याद रखना कि जैसे मियोसिस होगा तो बनने वाला जो चार सेल है ये निश्चित रूप से कहलाएगा गेमिट। ये चारों क्या कहला गया? गेमिट्स कहला गया। ये एन है और ये एक डिप्लॉयड सेल है, यह एक डिप्लॉयड सेल है जिसमें कि मियोसिस हुआ और क्या बन गया? गेमिट बन गया। तो जिस सेल में मियोसिस डिवीजन होने से गेमिट का निर्माण होता है हम उसी सेल को कहते हैं मियोसाइट या गेमिट मदर सेल। तो ये हो गया क्या? मियोसाइट, या फिर इसी को क्या बोलेंगे? इसी को बोल देंगे गेमिट मदर सेल, जो कि होगा कैसा? 2n diploid. याद रखना कि जिस सेल में मियोसिस डिवीजन होने से गेमिट का निर्माण होता है उस सेल को हम कहते हैं मियोसाइट या गेमिट मदर सेल, और ये हमेशा कैसा होगा? डिप्लॉयड होगा। हमारा बडी सेल कैसा है? डिप्लॉयड है। हमारा मियोसाइट कैसा है? डिप्लॉयड है। लेकिन गेमिट कैसा है? हैप्लॉयड है। मियोसाइट की तुलना में गेमिट में हमेशा क्रोमोसोम नंबर हाफ हो जाएगा और गेमिट की तुलना में मियोसाइट में हमेशा क्रोमोसोम नंबर डबल रहेगा। ह्यूमन के मियोसाइट में नंबर ऑफ क्रोमोसोम 46 होगा, ह्यूमन के गेमिट में नंबर ऑफ क्रोमोसोम 23 होगा, होगा कि नहीं? तो लिख देते हैं, जिस डिप्लॉयड सेल में मियोसिस डिवीजन होने से गेमिट्स का निर्माण होता है उसे हम क्या कहते हैं? मियोसाइट कहते हैं, मियोसाइट कहते हैं। ठीक है, उसे मियोसाइट या फिर गेमिट मदर सेल कहते हैं। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर एनसीईआरटी बुक का एक टेबल दिया गया है, एनसीईआरटी बुक का एक टेबल है और इस टेबल उम्मीद करते हैं कि साफ सुथरा दिखाई पड़ रहा होगा। इस टेबल में एक तरफ दिया गया है नेम ऑफ ऑर्गेनिजम्स, ठीक है, एक तरफ है number of chromosome, number of Chromosome number in meiocyte, meiocyte में क्रोमोसोम नंबर और क्रोमोसोम नंबर इन गेमिट, यहाँ पर गेमिट में क्रोमोसोम का नंबर दिया गया है। इधर है ह्यूमन बीइंग, तो मनुष्य के Meiocyte में कितना क्रोमोसोम है? 46। तो मनुष्य के गेमिट में कितना हो जाएगा? 46 का आधा हो जाएगा, हाफ हो जाएगा, 23 हो गया। अब यहाँ है हाउस फ्लाई, हाउस फ्लाई में यहाँ पर Meiocyte में दिया गया कितना? 12, 12 है, तो गेमिट में उसका आधा कर दिया जाए, 6 हो जाएगा, ठीक। फिर यहाँ पर रैट में दिया गया है, रैट के गेमिट में दिया है 21, तो इसके Meiocyte में उसका दोगुना हो जाएगा, 42 हो जाएगा। इसके बाद डॉग में दिया है 78 Meiocyte में, तो गेमिट में इसका हाफ कर देंगे, हो जाएगा 39। इसके बाद कैट में गेमिट में दिया है 19, तो इसका दोगुना कर देंगे Meiocyte में, हो गया 38। फिर फ्रूट फ्लाई में 8 है तो यहाँ हो जाएगा 4। ओफियोग्लोसम एक फर्न का पौधा है और इसमें 1260 क्रोमोसोम होता है, तो इसका हाफ हो गया गेमिट में 630। इसके बाद एप्पल में 34 है तो गेमिट में हो जाएगा 17। फिर राइस में यहाँ गेमिट में 12 दिया है तो इसके Meiocyte में हो जाएगा 24। फिर मेज में 20 है तो यहाँ गेमिट में हो जाएगा 10। पोटैटो में दिया है 24 तो इधर हो जाएगा उसका दोगुना 48, ठीक है। फिर बटरफ्लाई में दिया गया 380 तो 19 दूना 38 190 हो जाएगा। और ऑनियन प्याज में यहाँ 16 दिया तो यहाँ हो जाएगा 32। हम एनसीईआरटी के इस टेबल को भी भर लिए कि Meiocyte में क्रोमोसोम नंबर कितना है और गेमिट में क्रोमोसोम नंबर कितना है। आगे बढ़ते हैं, अब हम लोग आ गए फर्टिलाइजेशन पर। एक बार जरा सा ये स्ट्रक्चर दिखा देते हैं। हम लोग देख रहे हैं कि events in sexual reproduction, sexual reproduction की घटनाओं को हम तीन भाग में बांटे, प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट, फर्टिलाइजेशन और post fertilization event. Pre fertilization event को फिर दो भाग में बांटे, गेमेटोजेनेसिस और गेमेट ट्रांसफर, हम लोग पढ़ लिए। अब हमारा दूसरा टॉपिक आ गया फर्टिलाइजेशन, ठीक है। हमारा दूसरा टॉपिक आ गया है फर्टिलाइजेशन, ठीक है। कहाँ है फर्टिलाइजेशन? यहाँ फर्टिलाइजेशन, थोड़ा ध्यान से समझना है। अब क्या है फर्टिलाइजेशन? मेल गेमिट और फीमेल गेमिट जैसे आपस में फ्यूज करेगा और जायगोट बनेगा, हम इस क्रिया को क्या बोल देंगे? फर्टिलाइजेशन, ठीक है। तो male gamete and female gamete, female gamete के फ्यूजन के फ्यूजन से जायगोट बनने की प्रक्रिया को ही हम क्या बोल देते हैं? फर्टिलाइजेशन कहते हैं। कि ये है मेल गेमेट और ये है फीमेल गेमेट। मेल गेमेट और आगे बढ़ा, आगे बढ़ा और क्या हो गया कि ये फीमेल गेमेट के अंदर प्रवेश करने लगा। तो जैसे मेल गेमेट फीमेल गेमेट एक दूसरे से जुड़ेगा, एक दूसरे से जुड़ेगा और एक हो जाएगा, तो अब ये मिलकर के क्या हो गया? एक हो गया। मेल गेमेट के पास था 23 क्रोमोसोम, फीमेल गेमेट के पास भी था 23 क्रोमोसोम, दोनों आपस में जुड़ करके एक हो गया। तो इसके पास हो गया कितना? 46 क्रोमोसोम। तो हम इसको क्या बोल दिए? जायगोट बोल दिए। यही प्रोसेस क्या कहला गया? फर्टिलाइजेशन। मेल गेमेट तथा फीमेल गेमेट के फ्यूजन के फलस्वरूप जायगोट बनने की प्रक्रिया को हम कह देते हैं फर्टिलाइजेशन। ये फर्टिलाइजेशन होता है दो प्रकार का, ये फर्टिलाइजेशन होता है दो प्रकार का। तो जरा सा हम इसका टाइप्स देख लेते हैं। टाइप्स दो तरह का फर्टिलाइजेशन होता है, ठीक है। कौन कौन? तो एक है इंटरनल फर्टिलाइजेशन, एक है इंटरनल फर्टिलाइजेशन और दूसरा है एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। एक्सटर्नल दूसरा में है एक्सटर्नल, अरे यार क्या हो जा रहा है, सेकेंड पॉइंट में है एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। थोड़ा ध्यान से समझ लेना है इसको। यह है क्या? मेल गेमेट और फीमेल गेमेट के फ्यूजन से जायगोट बनने की प्रक्रिया को हम कहते हैं फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन दो तरह का होता है, इंटरनल फर्टिलाइजेशन और एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। जब मेल गेमेट और फीमेल गेमेट का फ्यूजन फीमेल पेरेंट के बॉडी के अंदर होता है, प्रायः यही होता है कि मेल पेरेंट का मेल गेमेट उसके शरीर से निकलेगा, फीमेल पेरेंट के शरीर में जाएगा, फीमेल पेरेंट बॉडी के अंदर में पहले से फीमेल गेमेट रहेगा, तो मेल गेमेट धीरे धीरे फीमेल गेमेट से जाकर के जुड़ जाएगा। कहां पर? फीमेल पेरेंट के बॉडी के अंदर, शरीर के बाहर नहीं बल्कि शरीर के अंदर। तो जब मेल गेमेट और फीमेल गेमेट का फ्यूजन फीमेल पेरेंट के शरीर के अंदर होता है तो उसको हम बोलते हैं क्या? इंटरनल फर्टिलाइजेशन। लिख देते हैं, जब मेल gamete and female gamete, जब male gamete and female gamete, जब male gamete and female gamete का फ्यूजन फीमेल पेरेंट के बॉडी के अंदर होता है, तो हम उसको क्या बोलते हैं? तो उसे इंटरनल फर्टिलाइजेशन कहते हैं। तो उसको इंटरनल फर्टिलाइजेशन कहते हैं। इसका एग्जाम्पल है मैमल्स, जितना भी मैमल्स है ये सभी हो जाएगा, जितना बर्ड्स है सब हो जाएगा, जितना भी स्नैक्स है ये सब हो जाएगा, ETC कर देते हैं। इन सब में मैमल्स, बर्ड्स, स्नैक्स सब में इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है। एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन का क्या मतलब है? जब ये मेल गैमेट और फीमेल गैमेट दोनों आपस में फ्यूजन करेगा, कहाँ पर? फीमेल पेरेंट के बॉडी के बाहर। कहाँ पर बाहर में? वाटर में, पानी में। जैसे कि मेढक में क्या होता है, थोड़ा सा पहले इमेज ही दिखा देते हैं, देखा जाए थोड़ा सा इस फिगर को, ध्यान से देखना इस फिगर को, देखा जाए। ये है फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का फिगर। ये ओवरी है, ओवरी में ओवम बना और ये ओवम निकल करके आ गया फेलोपियन ट्यूब में, यहाँ आ गया, ठीक है। यहाँ से स्पर्म इन करेगा, ठीक है, स्पर्म आगे इन कर रहा है, स्पर्म आगे बढ़ा और ये स्पर्म फेलोपियन ट्यूब तक पहुंचा। अब ये स्पर्म ओवम से जाकर के जुड़ जाएगा। तो स्पर्म ओवम आपस में जुड़ रहा है कहाँ? फीमेल पेरेंट के बॉडी के अंदर जुड़ रहा है, इसको बोल देंगे इंटरनल फर्टिलाइजेशन। ये क्या हो गया? ये हो गया इंटरनल फर्टिलाइजेशन, है ना, इंटरनल फर्टिलाइजेशन। यहाँ पर ओवम है, स्पर्म उसके अंदर प्रवेश कर रहा है। मान लिया कि ये जो इमेज है वो यहाँ पर ऐसा घटना घट रहा है, यानी फेलोपियन ट्यूब के अंदर में स्पर्म ओवम आपस में जुड़ रहा है, फर्टिलाइजेशन हो रहा है। और ये क्या है? तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि एक मेल फ्रॉग है और एक फीमेल फ्रॉग है। ये हो गया मेल फ्रॉग, ये हो गया फीमेल फ्रॉग, ठीक है। दोनों पानी में गया, पानी में गया और मेल फीमेल फ्रॉग दोनों अपने अपने गेमिट को पानी में छोड़ दिया। यानी कि मेल फ्रॉग अपने स्पर्म को पानी में छोड़ा, फीमेल फ्रॉग अपने ओवम को पानी में छोड़ देती है।
तो पानी में ही एक यहाँ पर एक इमेज दिखाया गया है, मेल फीमेल फ्रॉग है और इसका ढेर सारा यहाँ पर स्पर्म है, ओवम है, सब है इसमें। तो इतना सारा ये जो दिखाई पड़ रहा है ना, ये स्पर्म ओवम ये सब त्यागा गया है। यहाँ पर हम देख रहे हैं, हम यहाँ देख रहे हैं कि ये स्पर्म है, ठीक है, और ये सब क्या है, ये सब ओवम है, है ना। तो मेल फ्रॉग फीमेल फ्रॉग दोनों क्या करता है, पानी में जाएगा और दोनों अपने अपने गेमेट को पानी में त्याग दिया। अब पानी में ही स्पर्म और ओवम आपस में फर्टिलाइजेशन करेगा। तो फर्टिलाइजेशन पानी में हो रहा है, फीमेल फ्रॉग के शरीर के अंदर नहीं हो रहा है, बल्कि कहाँ हो रहा है, पानी में हो रहा है। तो जब मेल गेमेट और फीमेल गेमेट का फ्यूजन फीमेल पेरेंट के बॉडी के बाहर जैसे कि पानी में होता है, तो हम उसको बोलते हैं एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। तो ये किसका इमेज है, ये हो गया एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन का। किसमें होता है, तो फ्रॉग में होता है, कुछ मछली में होता है, ठीक है। तो जरा सा आते हैं बैक, थोड़ा सा ध्यान से देखना है, फिर से देखा जाए। एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन में क्या होगा कि मेल गेमेट और फीमेल गेमेट का फ्यूजन फीमेल पेरेंट के बॉडी के बाहर जैसे कि पानी में होता है। लिख देते हैं, जब male gamete and female gamete का फ्यूजन, जब male gamete and female gamete का फ्यूजन फीमेल पेरेंट के बॉडी के बाहर जैसे कि जल में होता है, ठीक है, जल में होता है, तो उसको क्या बोलेंगे, उसको बोलेंगे एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन कहते हैं, ठीक है। इसका एग्जाम्पल है फ्रॉग, ठीक है, फ्रॉग। इसके बाद सम फिशेस, मछली, ठीक है। तो फ्रॉग है, फिशेस का स्पेलिंग हमको लगता है गलत हो गया है, ठीक है, सम फिशेस, ठीक है। तो जब मेल गैमेट और फीमेल गैमेट दोनों आपस में जुड़ेगा कहाँ पर, फीमेल पेरेंट के बॉडी के अंदर, उसको बोल देंगे इंटरनल फर्टिलाइजेशन। और जब मेल फीमेल गैमेट का फ्यूजन कहाँ हो, फीमेल बॉडी के बाहर, जैसे कि वाटर में हो, पानी में हो, उसको क्या बोल देंगे, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन किस में होता है, तो फ्रॉग में होता है और कुछ मछलियों में होता है। आगे बढ़ते हैं, ये फिगर समझ में आ गया, इंटरनल फर्टिलाइजेशन, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। इसके बाद पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट, अब तीसरा पर आ गए हम लोग, post fertilization event. Post fertilization event में क्या होता है, हम लोग जान गए कि सबसे पहले गेमिट बना, गेमेटोजेनेसिस हो गया, फिर गेमिट ट्रांसफर हुआ, उसके बाद फर्टिलाइजेशन हो गया। इंटरनल फर्टिलाइजेशन हो सकता है, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन हो गया। तो फर्टिलाइजेशन के बाद क्या बन गया, जायगोट। अब जायगोट बनने के बाद का जो घटना है उसको क्या बोल देंगे, पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट। तो यह निषेचन के बाद की घटना है, यानी कि लिख देते हैं फर्टिलाइजेशन, फर्टिलाइजेशन के बाद की घटना है। तो पोस्ट फर्टिलाइजेशन में क्या होता है कि जैसे ये है जाइगोट, ठीक है, ये क्या है, जाइगोट है, डिप्लॉयड होगा। जाइगोट में बड़ी तेजी से होने लगता है माइटोसिस डिवीजन। कौन सा डिवीजन, माइटोसिस डिवीजन। तो जाइगोट में जब बहुत, जैसे एक बार माइटोसिस हुआ तो 2 सेल एम्ब्रायो बनेगा, फिर माइटोसिस होगा तो 4 सेल एम्ब्रायो बनेगा, फिर माइटोसिस होगा 8 सेल एम्ब्रायो बनेगा। तो इसमें ढेर सारा सेल्स बन जाता है, इसमें बहुत सारा सेल्स बन जाएगा। तो जब जाइगोट में लगातार कई बार माइटोसिस डिवीजन होगा तो उसमें बहुत सारा सेल्स बन जाएगा, और ये जो बहुत सारा सेल्स है, सेल्स का ग्रुप बन गया, हम इसको क्या बोल देंगे, एम्ब्रायो बोलेंगे। हम इसको क्या बोलेंगे, एम्ब्रायो बोलेंगे। तो जाइगोट से क्या विकसित हो रहा है, एम्ब्रायो। जाइगोट से एम्ब्रायो विकसित होने की प्रक्रिया को हम कहते हैं Embryogenesis, Embryogenesis कहते हैं, ठीक है। फर्टिलाइजेशन के बाद, फर्टिलाइजेशन जैसे हुआ तो जाइगोट तो बन गया, इसके आगे का कहानी क्या है, तो जाइगोट में होगा तेज गति से माइटोसिस डिवीजन। तो जाइगोट में पहले मतलब 2 सेल स्ट्रक्चर बनेगा जिसको 2 सेल एम्ब्रायो बोलेंगे, फिर माइटोसिस होगा तो 4 सेल एम्ब्रायो, फिर माइटोसिस होगा 8 सेल एम्ब्रायो, फिर इस तरह से नंबर ऑफ सेल का संख्या बढ़ते जाएगा, यानी एम्ब्रायो लगातार विकसित होते जाएगा। तो जैसे जाइगोट में लगातार माइटोसिस डिवीजन हो रहा है, एम्ब्रायो विकसित हो रहा है, तो हम इसको क्या बोल दिए, Embryogenesis. जाइगोट से एम्ब्रायो डेवलप होने की प्रक्रिया को कहते हैं Embryogenesis.
और इस दौरान कौन सा सेल डिवीजन होगा? माइटोसिस सेल डिवीजन होगा, ठीक है। इस दौरान माइटोसिस सेल डिवीजन होता है। और जब ये एम्ब्रायो पूरा पूरी विकसित हो जाता है, फिर बच्चे का जन्म हो जाएगा, मतलब एक शिशु के रूप में कन्वर्ट हो जाएगा, तो उस बच्चे का हो जाता है जन्म। जरा सा एक इमेज देख लेते हैं हम लोग, एक इमेज देख लेते हैं, ठीक है। यहाँ देख रहे हैं कि ये है ओवरी, ठीक है, ओवरी, थोड़ा कलर चेंज करना पड़ेगा। ये है ओवरी, ओवरी से ओवम यहाँ से निकला, ये हो गया एक ओवम, आगे बढ़ा, ये ओवम आगे बढ़ा, यहाँ पर जो है जायगोट बन गया है क्या, फर्टिलाइज्ड एग। यहाँ दिखाया जा रहा है कि जायगोट बन चुका है, ठीक है। और ये अभी जायगोट ही है, ये भी जायगोट ही है। इस जायगोट में फर्स्ट विभाजन हुआ, जैसे पहली बार डिवीजन हुआ, यहाँ बन गया 2 सेल्ड स्टेज, यानी कि ये बन गया 2 सेल्ड एम्ब्रायो, 2 सेल इसमें दिखाई पड़ रहा है, फिर इसमें 4 सेल दिखाई पड़ रहा है, फिर यहाँ पर 8 सेल। इस तरह से नंबर ऑफ सेल क्या हो रहा है, बढ़ते जा रहा है, और वो धीरे धीरे एम्ब्रायो फेलोपियन ट्यूब से आगे मूव करते जा रहा है, वो यूट्रस की ओर आते जा रहा है। एम्ब्रायो लगातार विकसित भी हो रहा है, वो धीरे धीरे यूट्रस की ओर आ रहा है। अब क्या हुआ कि ये जो एम्ब्रायो है ये धीरे धीरे यूट्रस के इनर वॉल में धंस जाएगा। इंडोमेट्रियम में ये क्या हो गया, ये एम्ब्रायो जो है, ये एम्ब्रायो धीरे धीरे इंडोमेट्रियम में धंस गया। तो जैसे एम्ब्रायो इंडोमेट्रियम में धंसता है, यूट्रस के इनर वॉल को हम कहते हैं इंडोमेट्रियम। इस क्रिया को हम बोल देंगे इम्प्लांटेशन, इम्प्लांटेशन, ठीक है ना, इम्प्लांटेशन, ये एन है, इम्प्लांटेशन, इम्प्लांटेशन, ये हो गया इम्प्लांटेशन, ठीक है। फिर धीरे धीरे और ये विकसित होगा, 9 मंथ का टाइम लगता है मनुष्य में, 9 महीना के बाद बच्चे का जन्म हो जाएगा। एक और फिगर यहाँ पर दिखाया गया है, human embryonic and fetal development. ये फर्टिलाइज्ड एग है, माइटोसिस हुआ, 2 सेल स्टेज बना, 4 सेल स्टेज बना, 8 सेल स्टेज बना, 16 सेल स्टेज बना। धीरे धीरे सेल्स का नंबर और बढ़ गया, एक खोखले गेंद के समान एम्ब्रायो बन गया, उसको क्या बोल दिए, ब्लास्टोसिस्ट बोल दिए। अब आगे का प्रोसेस है कि माँ के पेट में जब बच्चा थोड़ा सा बड़ा हो जाता है, थोड़ा सा विकसित हो जाता है, तो उसको एम्ब्रायो ना बोल करके उसको फीटस बोल देते हैं, ठीक है। और फीटस जब छोटा सा बड़ा होगा उसको बोलेंगे फीटल डेवलपमेंट। एम्ब्रायो छोटा सा बड़ा होगा उसको बोलेंगे एम्ब्रायोनिक डेवलपमेंट। और वही एम्ब्रायो जब थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा हो जाता है तो फिर हम उसको एम्ब्रायो ना बोल करके उसको फीटस कहते हैं। और जब छोटा फीटस थोड़ा सा बड़ा होगा उसको बोलेंगे फीटल डेवलपमेंट। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ये 4 वीक का फीटस है, ये फिर 10 वीक का फीटस है, यहाँ ये 10 वीक का फीटस है, इसके बाद हम यहाँ देख रहे हैं ये 16 वीक का फीटस है, ये लगभग 20 वीक का फीटस दिखाया गया है। इसको अब टच ही नहीं करेंगे, ठीक है। तो धीरे धीरे शिशु में कन्वर्ट हो जाएगा और फिर उस बच्चे का जन्म हो जाता है। तो हम ये पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट में क्या देखें कि जायगोट बनने के बाद उसमें तेजी से माइटोसिस डिवीजन होगा और एम्ब्रायो बनेगा। तो जायगोट से एम्ब्रायो बनने की प्रक्रिया को हम Embryogenesis बोल दिए। और फिर जब बच्चा वो पूरा पूरी रेडी हो जाता है फिर बच्चे का हो जाएगा जन्म। ये फिगर भी समझ में आ गया। तो यहाँ पर लेक्चर हो जाता है कंप्लीट। और हम देखें कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की घटना को जो तीन भाग में बांटा गया, प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट, फर्टिलाइजेशन, फिर है पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट। हम लोग हर टॉपिक को ठीक से पढ़ लिए, समझ लिए। ये लेक्चर बिल्कुल एनसीईआरटी बुक के अनुसार पढ़ाए। एनसीईआरटी बुक में जो जो टॉपिक जिस तरह से दिया गया हम बिल्कुल उसी तरह से हम पढ़ाए हैं। आप सब इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आप एक तरफ से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, हम क्लिक करवाते हैं। नेक्स्ट पेज, इसके आगे इसका कोई ज़रूरी नहीं है, आगे बढ़ते हैं। इसका भी कोई ज़रूरी नहीं है, इसका क्लिक कीजिए, इसका भी, इसका भी, इसका भी क्लिक कर सकते हैं, इसका भी क्लिक करना है। ये ऊपर चला गया है क्या, इसको ठीक करते हैं। अब ठीक है। आगे इसका क्लिक कर सकते हैं, ये भी क्लिक करना है, ये भी क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ ये लेक्चर हो जाता है कंप्लीट। ये लेक्चर नंबर 4 है और इसके बाद उम्मीद है कि शायद एक ही लेक्चर में चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। 5 लेक्चर में ये चैप्टर हो जाएगा कंप्लीट। आप बेहतर नोट्स के लिए आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। आपको टेलीग्राम एप्लीकेशन में सर्च करना है UNIVERSAL BIOLOGY ग्रुप आएगा, उसमें खुद से आप ज्वाइन हो सकते हैं। आप बेहतर फिगर के लिए आपको अगर मेरे हाथ का फिगर वगैरह सब चाहिए तो आप हमको इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। मेरा यूज़र नेम आनंद कुमार बायो है और आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो हम लोग मिलते हैं एक दिन के बाद। ये वीडियो थोड़ा देरी से आया, कोई बात नहीं, हम लोग तेज़ी से कोर्स को आगे बढ़ाएंगे और ये चैप्टर अगले एक लेक्चर में कंप्लीट हो जाएगा।
उसके बाद ऑब्जेक्टिव कराना है या नहीं कराना है कमेंट करके बताइएगा। अगर सबका मन होगा ऑब्जेक्टिव कराने का तो हम ऑब्जेक्टिव भी करा देंगे। यदि मन होगा अगले चैप्टर में जाने का तो फिर हम ह्यूमन रिप्रोडक्शन जल्द ही स्टार्ट करेंगे। तो अगले एक लेक्चर के बाद या तो ऑब्जेक्टिव होगा इस चैप्टर का या फिर ह्यूमन रिप्रोडक्शन चैप्टर हम स्टार्ट करेंगे। तो मन लगा करके पढ़ते रहिए। हम लोग मिलते हैं अगले क्लास में। All the best.